और शुरुवात बड़ी खबर के साथ वारन नसी के काशी विशुनात मंदिर के यलू जोन में बीती राथ काई राउन फाइरिंग हुई है बताया जो रहा है तीन बदमाशों ने मंदिर के यलू जोन में फाइरिंग किये फायरिंग में एक युवक को गोली लगी है जिसे अस्पिताल म भरते करा दिया गए बदमाश महेश पुरोहित नाम के एक हिस्ट्री शीचर को माणने आये तो उसी दोरान एक युवक को गोली लगी है बदमाशों की गोली से बशने के लिए महेश पुरोहित अपनी दुकान के फ्रिश के पीछ चिप गया महेश पुरोहित के चिपने के बाद भी बदमाश लगातार फाइरिंग करते रहे बदमाशों ने 5-6 राउंड फाइरिंग की गोली की आवाज सुनकर इस्थानिये लोगों ने जब बदमाशों को ललकारा तो बदमाश फराण हो गए फिलाल पुलिस चशनदीदों से पूछताच कर बदमाशों का पता लगाने में जुटी है लेकिन अब सवाल तो यह उठता है कि मंदिर परिसर है और ऐसे में यहाँ पर सुरक्षा बहुत चाक चौबंद होती है काशिय उशनात टैंपल की यलो जोन की हम बात कर रहे है और ऐसे में यह बदमाश कैसे अंदर गुसे यह भी सवाल खड़ा होता है लापरवाही सिदी सिदे पुलिस पर जा रही है यह भी देखने को मिलता है अब काम धाम कर रहा है अब बढ़ा पाली देख रहा है कितने लोग आये थे तीन लोग करी थे अब के पहले भी रेकी कर के कोई गया था हा रेकी अब महसूस हो रहा था यह सपा का टो हिश्टी सीटर असास में थाने का बारस यादा उसके दो रड़के है मिसार यादा और बच्चू और एक व्यभाव यादा गुदू प्राणी दुस्वनी है उन्हों से प्राणी दुस्वनी जन्जी चलिया रही है अब यह नहीं मालूम भया का उन्टे क्या थे यह तो नहीं पता यह पहले वी दो मर्डर के मुकदमों में जेल जा चुके हैं और यह तकरीब नौ बजी अपने दुकान पे बैठे वे ते वहीं पर जो है दो लड़के आये और आकर के हैं अद्धाजन चालू करी तकरीबान पांच से छे राउंड फायर किया उन्होंने पांच कोके भी मिलें वहां पर काउंटर पर वहां से जो है दो लड़के नीचे उतरके जैसे भार आये दुकान के तो पास में ही वहां पे नाई की दुकान वो आउट अप डिंजर है, सिंग हॉस्टिल मैड में डूर रखे है, आउट अप डिंजर है, मैं अब देख करके आया हूँ और अमित ने इस वाग ज़ल जानकाय देने के लिए हमारे साथ अमित सबसे पहरे तुम जी बताईए कि मंदिर का यलो जोन है, यहाँ बदमाश घुसे कैसे, क्या वहाँ पर पुलिस मौजूद नहीं थी और आप पता लग पाया है पुलिस को कि बदमाश कौन है, कहां से आये थे और किस मक्सब से वहाँ पर आये जेके श्वेता, यलो जोन और पूरा जो मंदिर परिशख है, इसकी सुरक्षा रवस्था का जायदा लेने, हर देड़ दो महिने के अंदर ADG Security उत्तरपदेश आते हैं और बकायदे वो अपनी वीपोर्ट के इंग सरकार को और सुप्रीम कोर्ट तक उसको भेजते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने पैय कर रखता है कि काशियर जोद्या और मतुरा की सुरक्षा के साथ कोई समझाता नहीं किया जाएगा करते हैं और उनके गोलियों का निशाना एक ऐसा इनोसे डाजमी बनता है जो बिचारा सेविंटर के बाहर जा रहा था तो ये गैंगवार की घतना है जो महेश पुरोई हिस्टी शिजर है वो बदवाशों के निजाने पर था लेकिन हो बच निकला और आप तलपना करिए कि गुदौलिया का जो इलाका है भीरभार वाला इलाका रहता है देश-विदेश से बड़ी संच्या में शुदालू उ इस बात से लगाए जैसकता है कि जब हाई सिक्योर्टी होती है यहां पर उसके बात भी कैसी यह बदमाश आये हो और इस बात से भी लगाई है कि बहुत सारी ऐसी जगे हैं देश में जहां पर आएसाइस के आतंग को देखते हुए ऐलर्ट भी जारी किया गया है इन तमाम चीजों के बीच कैसे बदमाश घुस गये फाइरिंग हो गई गोली बारी हो गई जिसमें एक तरीके से एक ऐसे शक्स की जान चली गई है जिसका इससे कोई मतलब भी नहीं था और सेक्योर्टी को लेकर हर बार यही सवाल खड़ होते है और अब बात करते हैं तेंदुए क से जंकर आतंक भी मचाया तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से स्कूल परिसर में इसके बाद अफ्रात अफ्री का महौल शुरू हो गया यह तेंदुए आखिर क्यों रहाइशी इलाके में आया स्कूल तक कैसे आ गया यहां तक एक शक्स पर हमला भी कर दिय कर दिया और अब कबर जारकंट की राजधारी राची सिजा पर एक परिवार को इंसाफ का इंतजार है 12 साल के विनेका राची के सफाय इंटनाशनल स्कूल में एडमिशन के लिए वह यहां पर गया था ताकि वह पर लिखकर अपने माबाप का नाम रोशन कर सके लिकिन परिवार वालों को इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि वहां सिक्षा देने वाल इसके साथ होग अरस के साथ होगा नरस के साथ होगा राची के सफायर इंटरनेशनल में 12 साल के विने की मौत पर उसके पिता का ये सवार आज पूरे देश का सवाल है जब स्कूल के शिक्षकों के पास ही बच्चे सुरक्षित नहीं होगे तो उनकी सुरक्षा की जमेदारी कौन लेगा 12 साल का विने स्कूल के हॉस्टल में रहता था शक्रवार की देर रात और शनिवार की तड़के सुबह तीन बजे परिवार वालों को एक जानकारी दी गई कि विने की तबियत खराब है थोड़ी दिर बाद विने की मौत की खबर आ गई परिवार वालों को इस समझ में नहीं आया कि कल तक विने बिल्कुल ठीक था अचानक उसकी मौत कैसे हुई परिवार वालों ने विने का शब देखा तो उन्हें हत्या की आशंका हुई पुलिस ने जाच शिरू की तो सामने आया कि विने की हत्या की गई है परिवार इंटरनाशनल स्कूल में जो ये वारदात हुई है इसको लेकर के पुलिस का विने की हत्या के आरोप में तीन शिक्षकों को हिरासत में लिया है साथ ही स्कूल के कई नन टीचिंग स्टाफ को भी हिरासत में लिया गया है जाच में ये भी सामने आया है कि विने को हॉस्टल से बाहर ले जाये गया और उसकी हत्या कर दी गई आरोप ये भी लग रहे हैं कि विन्य की हत्या से पहले उसका शारिरिक शोशन किया गया और इसे छिपाने के लिए उसकी हत्या कर दी गई अगर स्कूलों के अंदर ही इस तरह की घिनावनी वारदात होगी तो बच्चों की सुरक्षा की जमेदारी कौन लेगा सबसे ज़्यादा शिकार हो रहे हैं और ये और भी अपसोस जनक बात है कि स्कूलों के अंदर और उनके अध्यापकों के दवारा प्रिंसीपल के दवारा इस तरह की असौल्ट किये जारें ये अपने आपने बहुती चिंता की बात है शर्मनाक है और उनको तुरंट गिरफत विन्य की मौत में सबसे ज़्यादा हैरान करने वाला रवया स्कूल प्रिशासन का रहा है स्कूल केमपस में विन्य की हत्या हुई लेकिन स्कूल इसे छिपाने में लगा रहा सवाल ये भी है कि स्कूल में अगर बच्चों के साथ कुछ गलत होता है तो अभी भागों से छ पहले दिल्ली के MCD स्कूल में लापरवाही की वज़े से सेप्टिक टैंक में गिरने से एक बच्चे की मौत हो गई थी फिर दिल्ली के रियान इंटरनेशनल स्कूल में देव्यांश की मौत और अब राची में शिक्षकों पर 12 साल के छात्र के हत्या का आरूम लगा है ये तीन ऐसी घटनाए हैं जो दुनिया के सामने आई हैं लेकिन सवाल ये है कि देश में ऐसे कितने देव्यांश हैं जिनका सच स्कूल छिपा जाते हैं या छिपाने की कोशिश करते हैं और अब खबर गुरगाओ से गुरगाओ में एक स्कूल के 32 साल के प्रिंस्पल और डिरेक्टर को आठ साल की बच्ची से रेप की कोशिश के आरूप में गिरफतार किया गया है बच्ची के माता पिता को रेप की कोशिश के बारे में तब पता चला जब मासूम बच्ची ने स्कूल जाने सिंकार कर दिया आठ साल की बच्ची को उसके माबाप इस उम्मीद के साथ स्कूल भेचते थे कि वो कुछ सीखेगी लेकिन स्कूल में 72 साल के प्रिंस पर मासूम बच्ची पर गंदी नज़र रखता था परिवार वालों को ये जानकारी मिली तो उनके हो शुड़ गए जिस स्कूल में वो बच्ची को पढ़ने भेचते थे वो स्कूल उसके लिए सुरक्षित नहीं है बच्ची ने यही बताया जो अभी बता रही है कि सर ने मेरे को नीचे बुलाया और नीचे बुलाया बुलाने के बाद ये कह रही है कि मेरी चैन खोली सर ने जबर दस्ती कुड़गाओं पुलिस ने Protection of Children from Sexual Offense यानी पॉसको एक्ट के तहत मामरा दर्श करते हुए असोग विहार के आर्चा पबलिक स्कूल के 72 वर्शी प्रिंस्पल राम गोपाल और डारेक्टर को गिरफतार कर लिया इस गिरोनी वारदात की कोशिस का खुला सा तब हुआ, जब महस, दूसरी कलास में पढ़ने वाली बच्ची ने स्कूल जाने से इंकार कर दिया आरोपी राम गोपाल एयर फोर्स से रिटाइड आफिसर है वारदात के बाद सिर्फ पीरिद बच्ची सहमी हुई है और स्कूल जाने की बाद सुनकर ही रोने लगती है माता पिता अपने बच्चों का भविश्च सवारने के लिए कितनी उम्मीद के साथ अपने बच्चों को स्कूल बेचते हैं लेकिन मासूम बच्चों के साथ इस तरह की घिनोनी वारदात करने वाले शिक्षकों की वज़े से इसकूलों में बच्चों की सुरक्षा पर सवाल उखने लगे हैं तो उचे इरादों के आगे पहाड जैसे मुश्किलें भी हार जाते हैं इसी बात को सच कर दिखाया है दिल्ली के ललित कुमार ने ओफिस से अंफिट करार दिये गए ललित ने हार नहीं मानी बल्कि एक तुरह से जो इक उन्होंने कोशिश की है वो एक मिसाल अब बन गई है किसी की मदद के लिए एक अनोखी कार इन्होंने डिजाइन की है इस कार में क्या खासियत है और कैसे से डिजाइन किया गया इस रिपोर्ट में देखते हैं इस हाइब्रिड कार को देख कर कोई भी यही कहेगा कि इसे जरूर किसी हाइफाइफ फैक्टरी या डिजाइन स्टूडियों में तयार किया गया होगा लेकिन यह सच नहीं है इस कार को नौर्थीस दिल्ली के चौहान पत्ति गाउं में रहने वाले इंजिनियर ललित कुमार ने डिजाइन किया है यूं तो किसी बड़ी कार कंपनी के लिए ऐसी कार डिजाइन करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन इंजिनियर ललित ने अकेले दम पर मुसीबतों से लड़ते हुए ये काम किया है ललित वो शक्स है जिन्हें 10 साल तक एक सरकारी दफ्तर में काम करने के बाद अन्फिट करार दे दिया गया था 2015 की स्टाटिंग की बात है ललित का संघर्ष यहीं से शुरू हुआ उन्होंने एकोद Central Administrative Tribunal और दिल्ली हाइकोट में कानूनी लड़ाई-लड़ी और दोबारा नौकरी हासिल के तो दूसरी ओर अपने बुरे दिनों में उन्होंने कुछ नया करने की ठाने आठ महीने में आठ लाक रुपयों की लागत से एक सस्ती हाइप्रिड कार का डिजाइन उन्होंने तयार कर लिया तो रहत तो यह कॉस्ट एफेक्टिव है एक्चली मार्केट में जो भी इलेक्रिक कार या फिर पैट्रोल इस तरी की जो हैप्रिड गाड़ी है उनका जो बज़ट है वह मुझला मूर देन टैनला के मूर देन तीन लाक के रांड लेकिन इसका जो कॉस्ट हुई है जो टो अगर बैटरी पर चलाया जाए तो एक बार फुल चार्ज होने पर सक्तर से असी किलोमेटर तक चल सकती है अपनी कार की इस डिजाइन के पेटरन का आविदन कर चुके ललित कुमार कारों के मैगनेटिक इंजन दे डिजाइन करने में जुटे हैं जिसे चार्ज करने की भी ज़रूरत नहीं होगी अश्वनी गुपता दिल्ली उत्तर भारत में ठन में कमी आती है लेकिन पहाडों पर लगतार बर्फ बारी अभी भी जारी है मौसम ने ऐसे तेवर बदले हैं कि रेवार को शिमला में इस मौसम की सबसे ज़्यादा बर्फ बारी हुई है पूरा शहर सवेचादर में लिप्टा हुआ नजर आया कुफरी में एक फुट नारकुंडा और खड़ा पत्थर में दो फुट तवही शिमला में आधा फुट से ज़्यादा बर्फ बारी दर्श की गए धरमशाला में सरवादिक 47 में नीचर बारिश हुई है बर्फ बारी का असर ये हुआ है कि एक ही दिन में ताप्मान 11 डिगरी नीचर चला गया माचल के बना लिए कुफरी नारकुंडा चायल नाल देरा समेथ कई परटर इस तरों पर जमकर बर्फ बारी हुई है हर तरफ बर्फ की चादर बिची हुई है तो वह इन उचले इलाकों में बारिश हो रही है दीश में बढ़ते आतंगबात के खत्रे से हर कोई परिशान है सब इस समस्या का हल तो चाहते हैं लेकिन बात किसी बड़ी पहल की हो गिने चुने लोग ही अब तक सामने आये है लेकिन मुंबई की माहिम दरगाह ने इस दिशा में बड़ा कदम उठाया है माहिम दरगाह में एक ऐसा खास मुबाइल एप तयार किया गया है जो आतंगबात के लिए मूँ तोड़ जवाब साबित हो सकता है मुंबई की माहिम दरगाह ने आतंगबात के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है माहिम दरगाह के नाम से एक ऐसा एप तयार किया गया है जो आतंगबात को करारा जवाब देगा ये एप आतंगबात की तरफ जा रहे नौजवानों को भटकने से बचाएगा उन्हें मजहब के नाम पर आईस आईस जैसे आतंग की संगटनों के जाल में फसने और गुम्राह होने से रोकेगा ये एप उन्हें इसलाम की हकीकत और इसके सचे संदेश से रूबरू कराएगा आप का मकसद तो यही है कि ये फाइट अगेंस्ट टेरिरिजम है और ये खाली मुसलमानों का कौज नहीं है बलके पूरी यूमानिटी इनसानियत का कौज है और ये जो इनसानियत के ओपर जो धबा लगा रहे कुछ लोग तो इसमें काफी लोग हमारे साथ जुड़े रहे तो मकसद तो यही है कि लोगों तरफ को पोच्छना और उनकों बताना कि क्या सही है क्या गलत है इस्लामिक पॉइंट अफ यू से भी और इंडियन लौ पॉइंट अफ यू से भी हाल ही में तैयार किये गए इस एप में अलग-अलग टैब हैं जो नमाज से लेकर कुरान तक इसलाम से जुड़ी सारी जानकारी मुहया कराते हैं आतंकी संगठन ISIS इन दिनों सोशल मीडिया के जरिये नौजवानों को अपनी तरफ खीच रहा है लिहाजा इस एप में ऐसी सुविधा है कि मुस्लिम युवक्त, इसलाम और आतंकवाज जैसे विश्यों पर आसानी से सवाल पूछ सकते हैं और मुफ्ती उनका जवाब देंगे इतना ही नहीं एप में अलग-अलग जैट्रूम भी बनाए गए हैं जहां तमाम विश्यों पर बातचीत की जा सकती है माहिम दरगाय के इस एप का हर और स्वागत किया जा रहा है के बार लोग जो बहका में आ जाते हैं सुप्रिम कोर्ट जज ने कहा है कि जो जवान होता है उनका खून गरम होता है उससे ज़्यादा दिमाग गरम होता है तो इनको बहकाना बहुत आसान हो जाता है तो अगर इनको सही रास्ता दिखाए जाए तो इस फिर गलत रहा पे नहीं जाते है तो इसके लिए बहुत बड़े पैमाने पे काम होने के जरूरत है सिर्फ माहिम दरगा कर रहा है वो तो अच्छी बात है इसके साथ साथ सभी लोगों ने एक कोशिश करनी चाहिए बताया जा रहा है कि इस एप का मकसद युवाओं को मझहब और आतंकवाद जैसे विश्यों पर सही काउंसिलिंग देना और भटकने से बचाना है ताकि आतंकियों के नापाक मनसूबों को जड़ से खत्म किया जा सके ब्यूरो रिपूर्ट इंडिया 24-7 अचलिया बात करते हैं प्रदूशन के बुरे असर की जो सिर्फ और सिर्फ इंसान को ही प्रभावित नहीं कर रहा है एक तरीके से परिंदों को पर्यावरन को सब को जहरीली हवारास नहीं आ रही है और ऐसा ही देखने को मिल रहा है गुलावी नगरी यानि की जैपूर में जहां ठंड कम होते ही विदेशी परिंदे नजर नहीं आ रहे है और इसकी सबसे बड़ी वज़े है प्रदूशन साथ समंदर पार से आ रहे हैं इन परिंदों को गुलावी नगरी की फिज़ा रास नहीं आ रही है बरता प्रदूशन इन परिंदों की चैचहाहट पर भारी पढ़ रहा है जहरेली होती जैपूर की फिज़ा इन अनोखे, अनमोल और अद्भूत परिंदों को पलायन के लिए मजबूर कर रही है ज्यादा तर माइगरेटरी डक्स यहां गायब है, यह बतलाता है कि मान सागर का स्वास्त, हेल्थ बहुत अच्छी नहीं है खुराक यहां उनके लिए नहीं है, यह बरसाता है कि राजिस्तान की सरकार आख मीच के बैठी हुई है इस जील के बारे में ठंड में अक्सर जल मेहल का मान सागर देशी विदेशी परिंदों से गुलजार रहता है ठिटूर्ती ठंड में खाना खोजने के लिए चात समंदर पार से ये परिंदे गुलावी नगरी की फिजाओं का आनंद लिने आते है लेकि इन इस बार कई परिंदे ऐसे हैं जो लज़र नहीं आ रहा है वज़े है जैपूर की जीलों में बढ़ता प्रदूशक अभे जिन परिंदों का दीदार हो रहा है गर्मी आते ही विदेशी परिंदे अपने वतन की ओर लोटने लगेंगे इस सीजन जीलों में करीब 3,000 विदेशी पक्षी आए थे जिसमें करीब 150 प्रजातियां देखने को मिली मौसम में आए बदलाव के बाद ये पक्षी सुधेश लोटने लगे है